सब मेरे भाईयों, दुस्मनों के कसा आईयों I know हम लोग बहुत देर बादी वीडियो लेकर आएं लेकिन ये वीडियो बहुत जबरदस्त होने वाली है क्यों? क्योंकि ये मास्टरिंग और मिक्सिंग से भी मिलती जूलती है हम आज बात करने हो ले Su2 Plugin के बारे में जिसके बारे में आपने पढ़ लिया होगा बहुत से लोगों ने अनगिनत लोगों ने इसके बारे में वीडियो बनाई है लेकिन आज हम पेसी सरल भासा बें समझने वाले हैं कि भईया ये काम कहा करता है काम कैसे नहीं करता दोनों में फरक है एक तो भी यह जैसे होते हैं कि यह फ्रेस ओल्ड है यह रेसो है यह अटैक है यह फलना है धुमकान है यह ऐसे काम करते हैं लेकिन वो इस्तिमाल करनी कहा है यह कोई नहीं बताता तो आज हम सीखने वाले हैं कि अलग अलग चीजों पे सूद टूप लगइन जो कि बेसिकली रेजुनेंस डिड़क्टर कह सकते हो आटिफिशल इंटेलिजेंस पे बेस है मतलब कि जो तीखी साउंड है जो ऐसी शाप साउंड सामें कानों को लगती है उनको रिड्यूस करता है अपने अप जांच परताल करके इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि ड्रम्स पे, वोकल्स पे, सिंस पे कैसे काम करता है और कैसे इस्तेमाल करना है तो आईए विदाउट अनी फटर बगवास देखते हैं कैसे काम करता है लेकिन सबसे बढ़ा है ड्रम्स पे यह हैं हमारे ड्रम लूप्स आईए एक बड़ी सुन लेते हैं कैसे साउंड करें यह लो-फा जॉनर है सुनने में बहुत अच्छे लग रहे हैं ऐसे कोई दिक्कत है नहीं है लेकिन आपने बहुत बारी बात सुनी होगी कि यह सेम फैमिली के नहीं है चॉइस ऑफ एलिमेंट्स नहीं जा रहे हैं अब जैसे यह लो-फा जॉनर है अब जैसे यह ड्रम लूप है तो आप लोगों ने देखा होगा कि इसके इंदर कुछ ऐसे चीज़े हैं जो कानों को हर्ट कर रही है अगर आप अच्छे पेर ओफ एडफोन पे हो या फिर आप फोन पे भी सुन रहे हो तो आपको पता लग जाए का जो हाई हाइट सेंस पेसिफिकली वह ऐसे लग रहा है कि यार किक ठीक है स्नेयर ठीक है लेकिन वह हाई हाइट उपर से डाली हुई है उसको सेट करने का सबसे पहली चीज़ दिमाग में क्या आती है यह भाई कुछ नहीं करो यहाँ पे एक एक लगा दो और हाइस कम कर दो राइट ज़रूरी सूचना के लि मिलके धमाल उठाना चाहते हो तो आप हमें डियम कर सकते हैं और आगे की इंक्वाईरी ले सकते हैं अगर यह भी नहीं हो रहा तो यहाँ पे थोड़ा से और कट दे दो लेकिन इससे क्या हुआ आप देखो मेरी स्नेयर की साउंड भी मर गी तो दूसरा ऑप्शन दिमाग में क्या आता है कि हम ऐसे करते हैं एक डाइनमेक एक लगा देते हैं जो कि सिर्फ इस साउंड को कवर करें लेकिन अगेन यह भी इमपैक डाल रहा है अगर मैं यहां से अपनी सिर्फ के कॉन कर देता हूं तो आप देख रहे हो यह मेरी किक को भी मार रहा है और अगर मैं यहां से स्नेयर ओन करता हूं उसको भी मारे गए मैं चाहरा था कि कोई जादू अंतर करके हारे सिर्फ हाई हैट्स को कम करते तो वो काम करता है हमारा सूध भाईया अब सूध भाईया को एक बार यहां पर ले आते हैं इसको आफ करके और देखते हैं कि यह कैसे काम करता है यह मैंने यहां पर setting करी है लेकर इसको गवराने की जुरूरत नहीं है हम काम करेंगे जैसे यह आपके घर पर start होगा तो वो होगा flat start बिल्कुल खाली इधर इधर देने की जुरूरत ही नहीं है तुम पहले इधर देखो हम लोग चाहते हैं कि हाई हैट को control करें तो सबसे असान तरीका आई हैट हमें पता है 3-4K के आसपास उसकी prominent frequency होती है तो मैं यहां से इसको उठा दूगा उठाने का मतलब है कि जहां पर मैं चाहता हूँ कि यह भाईया plugin हमारे काम करें उस जगह को यहां पर raise कर दो यहां पर बटन है इसको गलते हम listen का यह मतलब हमें सुनाएगा कि भाईया तुम कौन से एरिया पर काम कर दे हो तो अगर मैं यहां से listen on करता हूँ तो मुझे कुछ भी नहीं सुनदा गवराने की जूरत नहीं यहां से हमने depth का मतलब है कि यह भाईजान कितना काम करवाना चाहते हैं थोड़ा बहुत ज्यादा मीडियम मीडियम तो मुझे कहते हैं कि यह बीच में आ जाओ अभी के लिए तुम तो इन्होंने काम करना सार्ट कर दिया है अब यहां पे एक और फाइदा भी यह सूद का कि आपको आपको साथ-साथ में resonance दिखा भी देता है तो अगर आपके कान अभी इतने ट्रेंड नहीं है तो आपको दिख भी जाएगा कि कहां पे है तो जैसे मैं यहां ले आता अभी भी आप notice कर सकते हैं कि इसमें अभी भी केक आ रही है अब मुझे केक को काम में नहीं लाना मैं जाता हूँ कि यहर मेरी केक पे बिल्कुल भी focus मत कर तो मैं क्या करूँगा मैं यहां पे जाके filter on कर दूँगा that means मैं low cut on कर दूँगा कि भी यह लोज पे काम ही नहीं कर अब मुझे पता लगया कि मुझे one case सिरफ यहां पे काम करने सेम चीज मैं इसका listen off कर देता हूँ सेम चीज मैं करता हूँ high cut के साथ high cut को अगर मैं on करता हूँ और उसके बाद इसको listen का button दवाता हूँ मुझे पूचे कहां काम करना है again तो मैं इसको यहां पर fit कर देता हूँ अब मैं अगर इसको सुनू तो मेरे को देखते हैं कि क्या result क्या मिल है इसके पहले हम कहां थे high hats पर notice करना और इसके बाद आप देख रहें वो टकन हो गई अंदर को और मेरी किक स्नेयर पर अफकोस थोड़ा बहुत इंपैक्ट तो पड़े गा है लेकिन उसने मेरा बहुत हद तक ट्रीट कर दिया अब मैं आ जातों इसके इन कंट्रोल्स कर इधर पर मैं ध्यानी नहीं दे रहा य पर क्यों फोकस करने जो भी स्नापी इंस्ट्रुमेंट्स है तुम्बी है मैंडोलेन है टिंग डिंग डिंग जिनमें स्नैप है बिसिकली ट्रांजियंट है वहां पे मैं अपने सूध का अटैक करूँगा कम यार जैसी ट्रांजियंट आए तो भी अकाम करना सार्ट कर दे तो आप देख रहो काम कितना कम हो रहा है यहां पर और अगर मैं इसको फास कर देता हूं तो यह बहुत जल्दी काम कर रहा है मैं इसको बोलूँगा कि यार तू मेरे पास आजा तीन चार के आसपास कि थोड़ा बहुत रांजियंट निकलने दे लेकिन सिब्लिंस कम कर दे अबे कहां सिब्काई उसके बाद है रिलीज रिलीज का सिंपल सा असान चाहिए आप कम्प्रेसर में हो या कहीं पे भी हो कितनी जल्दी काम करके वापिस जाएगा अगर मैं इसको फुल कर देता हूं तो भाई आराम से सूस्तों के काम करेंगे तो यह तो हम बिल्कुल नह अब यह तो हो गया जहां पर हमने अटैक रिलीज समझ लिए और आप लोग देख भी चुके हैं कि यह ड्रम के उपर कैसे काम करता है और इसके फंक्शन जानने के लिए हम अगले सेक्शन में वड़ते हैं जहां हम इसको वोकल के उपर इस्तमाल करेंगे लेकिन उससे पहल और हाइट्स पी आउन करते हो राधर म्यूजिक भी आउन करता हूं फोल परस्पेक्टिव देखते हैं सुनते हैं तो तो यह जी यह क्यू की के साथ और अगर मैं अखेला यह सूद आन करता हूं तो अगर आपको लगता है कि यार यह मेरे टेस्ट के साब से बहुत जादा प्रोसेसिंग होगी है तो मैं कहूंगा कि राधर देन डेफ्ट को छेडने की बजाए जो कि यह डिसाइड करता है कि कितना काम करना है मैं कहूंगा पैरलर प्रोसेसिंग इस पे अगर मैं आता हूं तो आप देख रहे मिक्स नॉब दिया हूए इसका मतलब है कि भईया काम तो मैंने कर दिया लेक के हमारे बोकल्स के ऊपर अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छे लगिया और आपको हमारी कोई भी वीडियो फ्यूचर में बिस नहीं करना चाहते तो आज ही कर लो हमारे चैनल को सब्सक्राइब प्लीज प्रेस दे बैल आइकॉन टू और हम लोगों कर लो फॉलो आस और इंस्ट्रग्राम टू कि हमारी कोई भी नोटिफिकेशन आप से छूटे ना सी यो अन दे नेक्स्ट वीडियो बाबाई